हमेशा बच्चे ये पूछते हैं कि सर आप लोग जितना मोटिवेट करते हो पढ़ाई के लिए, ज़िंदगी के बारे में जो भी कुछ मोटिवेट करते हो सब सुन लेते हैं, लेकिन जब रियलिटी में करने जाते हैं तो फिर लड़खड़ाते जाते हैं, फिर होता नहीं है हमसे। तो ये बच्चों का प्रॉब्लम होता है, ये आपका प्रॉब्लम होता है। तो इसका कारण क्या है आप लोगों को पता है कि हम सारे मोटिवेशन सुनते हैं, सारा हर कोई आता है कुछ ना कुछ बताता है, कुछ चीज़ें कॉइन करते हैं, हाँ ये कल से करेंगे, ये टाइम टेबल हो गया, ये कल से अपनाएंगे, कल से ऐसी स्ट्रेटेजी लगाएंगे, कल से वो करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, ये करना है वो करना है, सारे सच्चाई, पूरा प्लानिंग सच्चाई का होती है, लेकिन जब ज़िंदगी में चले जाते हैं फिर ज़िंदगी को झांक लेते हैं तब फिर झूठ आ जाता है। तो इसका कारण ये है कि हमारे पास जो चीज़ नहीं है, ये आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा कि क्या वो जड़ है सारे चीज़ के जो हमारे पास नहीं होने के कारण ये सारे मोटिवेशंस, जैसे होता है ना आपकी सारे ग्रह जो है वो सारे आपको एक शुभ दृष्टि से देख रहे हो, लेकिन उनके उन वो सबके ऊपर शनि जी अगर बैठ गए, शनि महाराज, तो आपके सारे ग्रह की जो शुभ दृष्टि होंगी वो खराब हो जाएंगी, क्योंकि शनि सबको कंट्रोल कर लेंगे, ग्रहराज है, ठीक है। तो इसी तरह ये है वो जो मतलब कि पहला चीज़ है जो कि हमारे पास नहीं होता है, तो इसके लिए सारे मोटिवेशन बेकार चला जाता है। वो चीज़ क्या है पता है? वो चीज़ है हमारी सब्र, हमारी Patience. तो हमारे पास क्या होता है ना, जो ये मैं बता रहा था क्लास में कि हमारे साथ, हमारे पास में हमारी Patience नहीं होता है। क्यों ये जानना ज़रूरी है, मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके पास Patience रहेगी तो आप लड़खड़ाओगे नहीं, आपके पास टॉलरेंस लेवल काफ़ी हाई रहेगी, ठीक है। Patience से हो गया आपका टॉलरेंस, तो टॉलरेंस आपको संकल्प लेने की क्षमता देगी और संकल्प से सिद्धि होती है और सिद्धि से जाके आपकी समृद्धि होती है। संकल्प से सिद्धि होता है और सिद्धि से समृद्धि होता है। ये चीज़ आप ज़रूर याद रखना, ज़िंदगी में काम आ जाएगा। बाकी सारे मोटिवेशन एक साइड पे, ये चीज़ आप ध्यान रख लो। Patience से बनती है संकल्प लेने की क्षमता और संकल्प से होती है आपकी सिद्धि। सिद्धि मतलब कि आपकी सैचुरेशन तक आप पहुंचोगे, जो भी तैयारी कर रहे हो जिस चीज़ के भी, उस पर आप सैचुरेशन पहुंचोगे और सैचुरेशन से आप जाके समृद्धि आपकी ज़िंदगी में आपको हासिल होगी।